तो गाइज यह रही बाइक आपाची 200 और यह इसके ओनर है प्रभु जी बताएंगे कि यह बाइक कितनी कंफर्टेबल है और क्या परफॉर्मेंस की विकाज एक दिन में तो आप किसी बाइक को जज नहीं कर सकते हो और यह अपाची 200 इस ने अपग्रेड किया बाइक को तो थैसा बता सकते हो इसके बाइक कैसी है कितनी कंफर्टेबल हैं माहिरेच कितनी ए परफॉर्मन्स का है यह आप धी वता हुग है अग्यों तो दो आपके पाचे प्रभू के साथ पहले अपाची की बात करते है जो जिसके लिए हम आए है पहले आपको यह बता दू कि मैंने इसको फिलहाली अपडेट किया है अपाची मेरे पास थी और उसकी भी पावर कुछ अलगी थी बट मुझे थोड़ा सा और पावर चीए था तो जब यह लॉंच ह और यह 200 ने परफॉमेंस को लेके वो तॉर्ग एपावर कुछ फील आया उसमें बिल्कुल फील आया पहले तो इसमें सिटिंग जसे अब बैच्की पार्ची मेरे और अपाची तो हंड़ में बहुत डिफरेंस है इसमें के मामले में उसके बास बास ब्रेकिंग मामले में आगे पिछ दिस्क हैं बहुत आपको आपको चलाने में फील आता है आपको आपको मज़ा आजाएगा तो यह बाइक बेटर है वन सिस्टी से राइट राइट प्राइस में कितनी महिंगे थी त्री आप मैंने तो लीटी वन लैक्ट सेविन थाउसी और अब यह बहुत चाद अब ने अब में इसको बहुत वैक्ट सेविन से बहुत प्रेंट होण टप्री आपको मैं भीडें थाउसी कर आता हूं जो दो फांसे पुल्टें तुम्हारी कॉन से बाइक फ्राइट है यह है आपाची फॉरंड़िट्गी फॉरंडट्ड गिए सो वनसिक्स्टी और वन बाइक पल्सर और कीजिए मार्केट में टीविस ने जगाय बनाने के लिए और इस वैगेंट के बाइक के कॉंपेटीशन देने के लिए अपना यह बाइक लाउंच की है तो चलिए बात करते हैं इसके इंजन डिस्प्लेश्मेंट की इस पाई की इंजन डिस्प्लेश्मेंट है 197.75 cc आप देख सकते हैं कि काफी इंप्रूब किया है या आप ग्रेट किया अपने इंजन को 160 से अल्मोस 200 cc तक आ चुकी है यह बाई सो KTM को और NS को अफकोर्स यह अच्छा एक कहते है ना competition देने वाली है सो इसके अगर max power की बात करें सो इस पाई की max power है 20.7 bhp at 8500 rpm सो जो power है यह काफी इंप्रूब किया है 180-160 के comparison में TVS ने सो अफकोर्स यह बाई कहीं भी पीछे नहीं है KTM और NS से जो पलसर की NS है चलिए बात करते हैं इसके piston और cylinder की तो piston और cylinder का जो बोर है वो 66 mm है इस bike में single cylinder की bike है 4 valve है cylinder में और आगे इसके बात करेंगे braking system की ABS लगा इसमें तो काफी अच्छा control है आप अगर rash driving में करते हैं आप rough bike चलाते हैं तो कहते हैं कि यहाँ राइडिंग वारा थो आपको जुनून है तो आप अपको बाइक बगाना पसंद करते हैं या आपको तर इस टंट करना बहुत अच्छा लगता है तो आपको लिए इस bike काफी अच्छी है जैसा कि आप देख सकते हैं प्रभू यहाँ पर सुसाइड बर्णाउट कर रहा है तो आपको इसमे आपको एक बहुत अच्छी ब्रेकिंग सिस्टम सपोर्ट चाहिए जिसे आपको बाइक फुली कंट्रोल हो आप सीख सकते हैं तो मेरी तरफ से इस bike को 10 on 10 है अगर आप KTM या अधर मार्केट में जो भी बाइक हैं अगर आप सोच से लेने के लिए तो TBS 200 अपाची अपकोर्स एक आपके लिए अच्छा आपशन है सो मेरी तरफ से good to go